Hello friends, welcome to current updates. दोस्तों, यहाँ पे बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। शिक्षकों व सरकारी महकमों में पाँच साल में भर्ती नहीं करा पाई सरकार, एक लाख पदों पर होनी है नियुक्तियाँ। तो यहाँ पे बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आई है दोस्तों, जिसमें आपको संविदा शिक्षा और MP POLICE और पुलिस गार्ड, इससे रिलेटेड इसमें न्यूज़ मिलने वाली है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि आप ये वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और वीडियो में बने रहेंगे। और दोस्तों, इस तरह की न्यूज़ वीडियो और पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों चलिए मैं बताता हूँ कि पूरी की पूरी न्यूज़ क्या है। तो ये भोपाल की नई दुनिया की न्यूज़ है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वर्ष 2013 में विधानसभा चुनाव से पहले संविदा शिक्षकों की भर्ती घोषणा की थी, जो अब तक पूरी नहीं हुई है, जबकि दूसरा विश्व चुनाव सामने आ गया है। इतना ही नहीं, बैकलॉग के रिक्त पद, लिपिक और डॉक्टरों के पद भी खाली। इनमें से कम वेतन और सुविधाओं के चलते सरकार को डॉक्टर मिल नहीं रहे हैं। कुल मिलाकर सरकारी महकमों में एक लाख से ज़्यादा पदों पर भर्ती होनी है। दोस्तों, एक लाख पदों पर भर्ती होनी है, लेकिन मध्य प्रदेश की जो सरकार है वो दिन पर दिन बस वैकेंसियाँ के नाम पर बस बोले जा रही है और बढ़ाया जा रही है। दोस्तों बिल्कुल आ, क्या बताएं अब क्या हो रहा है। सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के पदों को भरने की मुहिम तब से शुरू हुई जब सिर्फ पच्चीस हज़ार पद खाली थे। वर्तमान में बढ़कर बहत्तर हज़ार पद हो गए हैं दोस्तों। तो एमपी में शिक्षकों की बहत्तर हज़ार पद खाली हैं दोस्तों। ये समझ लीजिए, बहत्तर हज़ार पद खाली, पच्चीस हज़ार पद खाली थे और अब बहत्तर हज़ार पद खाली हो गए भर्ती में देरी के कारण। तो भर्ती में देरी क्या कारण हुआ? सरकार पहले संविदा शिक्षक की भर्ती कराना चाह रही थी। दो माह पहले अध्यापकों का स्कूल शिक्षा व जनजातीय कार्य विभाग में संविलियन करने का फैसला हो गया। अब सरकार नियमित शिक्षकों के पद पर भर्ती की बात कर रही है। चूँकि अभी संविलियन के नियम ही तय नहीं हुए, इसलिए चुनाव के पहले भर्ती की उम्मीद कम है, क्योंकि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीबी के परीक्षा कराने, परिणाम आने और फिर विभागीय स्तर पर भर्ती प्रक्रिया में चार महीने से ज़्यादा समय लग सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे चार महीने से ज़्यादा का पद लग सकता है, तो एमपी संविदा की भर्ती आना काफ़ी मुश्किल है दोस्तों, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, अगर मामा को अपना चुनाव देखना है, अगर वोटिंग के नज़र से देखेंगे तो वो MP POLICE की भर्ती ज़रूर लाएगा। और MP POLICE और जो जेल प्रहरी की भर्ती आने वाली दोस्तों, जेल प्रहरी की भर्ती का नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा, क्योंकि पीबी के पास इसका प्रस्ताव भेज दिया गया है। तो पीबी के पास इसका प्रस्ताव भेज दिया गया है। हो सकता है आपके अगले सात से आठ दिनों के अंदर अंदर या फिर एक दो दिन के अंदर ही आ, जेल प्रहरी का नोटिफिकेशन आ जाए और MP POLICE की भी भर्ती इसी साल होगी। इन्हें कैसे न कैसे करवानी होगी, चाहे इसका रिजल्ट चुनाव तक आने आने तक चला जाए, चुनाव होने के बाद भी इसका रिजल्ट आ सकता है।
तो यहाँ पे ऐसी चीज़ें थी। तो दोस्तों चलिए आगे पढ़ लेते हैं और बढ़ते हैं। डॉक्टर लिपिक के पद भी खाली, प्रदेश में डॉक्टरों के करीब 4200 पद खाली। सरकार पिछले तीन साल से इन पदों को भर्ती कराने के लिए विज्ञापन निकाल रही, लेकिन वेतन और सुविधा की शर्तों पर डॉक्टर आने को तैयार नहीं है। मंत्रालयीन सेवा ढाई सौ कर्मचारी विभिन्न विभागों में पच्चीस हज़ार लिपिक, तीन हज़ार पाँच सौ वन रक्षक व अन्य व करीब पंद्रह हज़ार पुलिसकर्मियों के पद भी खाली हैं। तो दोस्तों तीन हज़ार पाँच सौ वन रक्षक की भर्ती आ सकती है, यहाँ पे अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर तीन हज़ार पाँच सौ पद भी है तो तीन हज़ार के, के समथिंग तो आराम से निकाल ही सकते हैं। तो तीन हज़ार के, के पद के लिए नोटिफिकेशन आपके पास आ सकता है। और पुलिस कर्मचारियों की बात करें तो पंद्रह हज़ार पुलिस कर्मचारियों के पद खाली हैं, लेकिन इसमें कहा जा रहा है कि आठ हज़ार के समथिंग इस बार आने वाली है। और दोस्तों इसमें बड़ी बात यह होने वाली है कि प्रदेश के सिर्फ विद्यार्थी इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं या दूसरे विद्यार्थी, दूसरे स्टेट के विद्यार्थी भर सकते हैं। तो इसमें भी बहुत आ, मसला हो सकता है या फिर कह लीजिए कि विवाद उठ सकता है। इसलिए यहाँ पे ये नियुक्तियाँ पे देरी पे देरी होती जा रही है सरकार अपनी सीट बचाने के लिए। तो देखिए दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं कि क्या है। यहाँ पे पंद्रह हज़ार पद भी नहीं भर पाई सरकार। सरकार पाँच साल में नियमित कर्मियों के पंद्रह हज़ार पद भी नहीं भर पाई। इस अवधि में ढाई हज़ार डॉक्टर और बारह सौ वन रक्षक व सौ रेंजर और दो हज़ार चार सौ लिपिक, सात सौ आंगनबाड़ी पर्यवेक्षक व पुलिस आरक्षक के पद भरे गए हैं। संविदा पर फोकस तीसरे कार्यकाल में, तो तीसरे कार्यकाल में सरकार की संविदा भर्ती पर फोकस रहा है। मनरेगा के तहत तेईस हजार ग्राम पंचायतों में रोजगार सहायकों की भर्ती की है। हालात यह है कि प्रदेश सरकार के कई विभाग संविदा कर्मचारियों के भरोसे चल रहे हैं। तो यहाँ पे देश की दोस्तों सर उसके भरोसे चल रहे हैं। अब दोस्तों अगर मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि क्या लिखा हुआ है, ग्यारह हज़ार नौ सौ पदों पर होगी भर्ती। तो यहाँ पे एक चीज़ और समझ लीजिएगा दोस्तों, कई लोग आपको गुमराह कर सकते हैं, इसको अच्छे समझिएगा। बेरोजगारों का गुस्सा शांत करने चुनावी साल में सरकार ने राजस्व विभाग में नौ हज़ार पाँच सौ पटवारी, चार सौ नायब तहसीलदार व सौ अन्य उच्च शिक्षा में तीन हज़ार पाँच सौ एसोसिएट प्रोफेसर, छः सौ पचास राजपत्रित अधिकारी, स्वास्थ्य विभाग में तेरह सौ डॉक्टर, सात सौ पैरामेडिकल स्टाफ, दस सौ तिरपन स्टाफ नर्स व शहरी क्षेत्रों में पाँच सौ ए एन एस, पुलिस में आठ हज़ार आरक्षक व आठ हज़ार होमगार्ड जवान, महिला एवं बाल विकास विभाग में तीन हज़ार तीन सौ आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सात हज़ार पर्यवेक्षक की भर्ती शुरू करने की घोषणा की है। तो जो इसमें पोस्ट लिखी हुई है, जैसे कि आठ हज़ार वन रक्ष होम गार्ड और पुलिस में आने वाली भर्तियाँ वो तो आएंगी, लेकिन यहाँ पे जो दिखा राजस्व विभाग में नौ हज़ार पाँच सौ पटवारी, तो उसकी भर्ती प्रक्रिया हो गई है। ये मत सोचिएगा कि 9500 पटवारी के पद आएँगे, इसकी परीक्षा हो गई। हो सकता है आपको दूसरे चैनल वाले कहें कि यहाँ पे लिखा हुआ है भर्ती होनी है तो भर्ती आएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी भर्ती हो चुकी है, जो कि आपको यहाँ पे इन्होंने अभी कहा था कि हमने पीवी से 9000 पदों पर भर्ती के लिए चयन परीक्षा करा ली है, रिजल्ट भी आ गया है, अब विभागीय स्तर पर भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। तो ये पटवारी की ही 9500 पदों पर जो भर्ती आई थी उसी की बात यहाँ पे उन्होंने की है। मुख्य सचिव स्कूल शिक्षा, सॉरी अरुण पांडे मुख्य सचिव राजस्व विभाग से। आ, और यहाँ पे नियमित शिक्षक लाएंगे। अब नियमित शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, इसके नियम बनाए जा रहे हैं जो विधि विभाग की अनुमति के लिए भेजे जाएंगे। हम इसी महीने से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए अब आगे क्या होता है। और लास्ट न्यूज़ अगर मैं आपको पढ़ के बता दूं, यहाँ पे बीस हज़ार बैकलॉग पदों पर भरने की नियमाद मियाद खत्म, बढ़ी बढ़ेगी अवधि। तो भोपाल प्रदेश में बीस हज़ार से ज़्यादा बैकलॉग पदों पर भरने के लिए तय समय सीमा तीस जून बीत गई, लेकिन भर्ती नहीं हो पाई। इन पदों को भरने की अवधि एक बार फिर एक साल के लिए बढ़ेगी। इसके लिए सामान्यतः प्रशासन विभाग ने कैबिनेट में प्रस्ताव रखने की तैयारी कर ली है। आरक्षित वर्ग, अनुसूचित जनजाति व निःशक्त जन के लिए तय सीधी भर्ती के पदों पर प्रदेश में लंबे समय से नियुक्तियां नहीं हो पा रही हैं। सरकार हर बार एक एक साल का अवधि बढ़ाती जा रही है। सामान्य प्रशासन विभाग ने तो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीवी को प्रस्ताव भेज दिया, पर बाकी विभाग ने अभी भी रफ्तार नहीं पकड़ी। इसी बीच कैबिनेट में बैकलॉग भर्ती के लिए समस्या समय सीमा बढ़ाकर 30 जून 2018 की थी, वो भी गुजर गई। सूत्रों का कहना है कि अब सामान्य प्रशासन विभाग एक बार इन पदों पर भर्ती कराने की समस्या समस्या की साल और बढ़ने के प्रस्ताव कैबिनेट में मंजूरी के लिए रखने जा रही है। सीएम चाहते हैं कि जल्द ही हो भर्ती। सीएम शिवराज चौहान ने मुख्य सचिव सहित सभी विभागीय अधिकारियों को साफ निर्देश दिए हैं कि रिक्त पदों पर जल्द भर्ती की जाएगी। इसके बावजूद विभाग की कार्रवाई बेहद धीमी नजर आ रही है। दोस्तों विभाग की कार्रवाई तो मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पर जो संविदा शिक्षक की भर्ती होनी थी, अगर ये चालीस हज़ार या तीस हज़ार भर्तियाँ भी होती तो दोस्तों इस भर्ती के ना कराने का सबसे बड़ा कारण है कि इसमें कम से कम पंद्रह से बीस लाख फॉर्म भरे जाते, अगर ये बीएड डीएड की मान्यता को अभी नहीं कर, नहीं मान्यता नहीं रखते कि बाद में भी आप बीएड डीएड की डिग्री दिखा सकते हैं, लगा सकते हैं। ऐसा कुछ अगर होता या फिर सिर्फ ग्रेजुएशन पर होता तो पंद्रह से बीस लाख फॉर्म भरे जाने थे। अब पंद्रह से बीस लाख फॉर्म भरे जाने थे, जिससे राजनीति में वोट बैंक इनकी पता चल जाता है इनको। अब अगर इतने से चयन परीक्षा तो कमी का होता और नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया से जो पटवारी में विद्यार्थी गुस्साए हुए हैं तो वो तो पहले से ही गुस्सा गए हैं नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया से। इसीलिए सरकार काफ़ी सोच समझ के कार्य कर रही है और विद्यार्थियों के बारे में तो सोचा नहीं जा रहा है ज़्यादा, मुझे लग नहीं रहा है ऐसा कुछ। अब देखिए क्या होता है, MP POLICE की तो वैकेंसियाँ आने ही वाली हैं, तो MP POLICE की वैकेंसियाँ और वन रक्षक की वैकेंसियाँ बहुत जल्द आएंगी। तो दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो में बने रहिए, ताकि इस तरह की मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ लेकर आता रहूँ। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये सब न्यूज़ अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों इस तरह की जो न्यूज़ होती हैं इनमें वोट बैंक की राजनीति खेली जाती है और इसलिए ये जो भर्ती प्रक्रिया इनको बढ़ाई जा रही है, बढ़ाई जा रही है, संविदा की भर्ती ही नहीं ला रहे हैं। अब यहाँ पे संविलियन कराया जा रहा है, अतिथि शिक्षक की भर्ती का जो ऑनलाइन पोर्टल है वो दोस्तों खुल गया। अगर उसके लिए कोई आपको डिटेल्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं उसके लिए फिर वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि वो सभी के लिए नहीं है, तो इसीलिए मैंने उस पर वीडियो नहीं बनाया दोस्तों। तो ये हम सभी विद्यार्थियों के लिए थी न्यूज़। तो उम्मीद करता हूँ न्यूज़ आपको अच्छी लगी होगी और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा इस तरह की ट्रस्टेड न्यूज़ पाने के लिए। तो दोस्तों ये आज का न्यूज़ पेपर का था। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद आपका।